हेलो दोस्तों, KR Exam चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, jac board की तरफ से आज की डेट में एक बड़ी अपडेट निकल के आई है मैट्रिक और इंटर के कॉपियों के मूल्यांकन को लेकर, जिसमें बताया गया है कि मेट्रिक-इंटर के कॉपियों के जांच के लिए अनुमति का इंतजार। उसके बाद बताया गया है कि शिक्षा विभाग से कॉपियों के मूल्यांकन का अभी तक अनुमति नहीं मिल पाया है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों देखते हैं पूरे जानकारी को। और इससे पहले यदि अभी तक आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हो तो नीचे में जो रेड कलर का आपको बटन दिख रहा है उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साइड में बेल आइकन की घंटी है उसको भी दबा दीजिए, ताकि आप लोगों का परीक्षा के रिजल्ट के बारे में कोई भी जानकारी आए, कोई भी इंफॉर्मेशन आए तो सबसे पहले आपको सही जानकारी मिल पाए। ठीक है, आपको अभी तक हमारे चैनल द्वारा कभी भी आपको गलत जानकारी नहीं दिया गया है। ठीक है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के चैनल से जुड़ जाइए, ताकि आप लोगों का रिजल्ट के बारे में कोई भी न्यूज आए तो सबसे पहले आपको सही जानकारी मिल पाए। ठीक है, तो चलिए दोस्तों देखते हैं पूरे जानकारी को। तो देखिए दोस्तों, मैंने अभी आज के प्रभात खबर के न्यूज़पेपर को ऑन कर रखा हूं। यदि आपके घर में प्रभात खबर का न्यूज़पेपर आता है तो आप लोग खुद से देख सकते हो। ये जो न्यूज़ दिया हुआ है ये है रांची का प्रभात खबर का पेज नंबर वन में दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हो। ठीक है, लेकिन दूसरे जिले का आप लोग नहीं देखिएगा, क्योंकि दूसरे जिले का पेपर में नहीं दिया हुआ, जैसे कि बोकारो हो गया, गिरिडीह हो गया, ये सब पेपर में नहीं दिया हुआ। ठीक है, ये सिर्फ आपको दो जगह का पेपर में आपको देखने को मिलेगा, सिर्फ रांची के पेपर में और धनबाद के पेपर में आपको देखने को मिलेगा। यदि आपके घर में आता है तो आप लोग देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, और यदि आपके घर में नहीं आता है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको न्यूज़पेपर का लिंक मिल जाएगा, आप लोग खुद से जाके देख सकते हो। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या बताया गया। तो देखिए दोस्तों, यहाँ सबसे पहले क्या बता रहा है, इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको देखने में सुविधा हो। देखिए अब आपको अच्छी तरह से क्लियर दिख रहा होगा। ठीक है, देखिए दोस्तों, यहाँ सबसे पहले बता रहा है कि मेट्रिक-इंटर की कॉपी जांच के लिए अनुमति का इंतजार। ठीक है, आप लोग पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिए सबसे पहले, क्योंकि आपको हमेशा हमारे द्वारा सही इन्फॉर्मेशन दिया जाता है। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए। देखिए आगे यहाँ पर क्या बता रहा है दोस्तों, देखिए रांची की तरफ से खबर है। ठीक है, ये रांची की तरफ से खबर है, बता रहा है कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने मैट्रिक व इंटर की कॉपी जांच की तैयारी पूरी कर ली है, जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी जानकारी बताया है। उसके बाद बता रहा है यहाँ कि जैक ने आठ मई को शिक्षा विभाग को पत्र लिखकर सरकार की तरफ से, आठ मई दोस्तों, आज है कितना तारीख, आज आपको मालूम है, आज है सोलह मई। ठीक है, आज सोलह मई है और जो है आठ मई का बात कर रहा है, मतलब आठ मई आठ दिन पहले ही जो है पत्र लिख दिया गया था शिक्षा विभाग को। ठीक है, शिक्षा विभाग को पहले ही पत्र भेज दिया गया है। उसके बाद यहाँ आगे बता रहा है कि पत्र लिखकर सरकार से मूल्यांकन शुरू करने की अनुमति मांगी है। ठीक है, लेकिन यहाँ बता रहा कि फिलहाल विभाग से इस संबंध में कोई जवाब नहीं मिला, ठीक है। अभी तक शिक्षा विभाग की तरफ से इस संबंध में आपका कोई भी जवाब नहीं मिल पाया है, ठीक है। उसके बाद अब आगे बता रहा है यहाँ कि इस कारण मूल्यांकन शुरू नहीं हो सका है, इसी कारण अभी तक आप लोगों का जो है मूल्यांकन शुरू नहीं हो सका है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद यहाँ आगे बता रहा है कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने कोरोना से बचाव के लिए, ठीक है, कोरोना से बचाव के लिए तय मापदंड तय मापदंड का पालन करते हुए मूल्यांकन की तैयारी की है। सारा तैयारियां सब कुछ तैयारी करके रह गया है, जिसके बारे में मैं तो आपको पल पल की जानकारी देते रहता हूं, ठीक है। उसके बाद यहां आगे बता रहा है कि सभी मूल्यांकन केंद्रों पर, यहां बता रहा है कि सभी मूल्यांकन केंद्रों पर परीक्षकों के लिए मास्क और सैनिटाइजर भेज दिया गया है और परीक्षकों को बैठने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग का अनुपालन जो है वो सुनिश्चित किया गया है, ठीक है। तो दोस्तों ये था आपका पूरा जानकारी जो कि आज का पेपर में दिया हुआ प्रभात खबर में। आप लोग चाहते हो तो देख सकते हो। पेज नंबर मैंने आपको बता दिया, पेज नंबर वन, ठीक है। रांची का आपको देखना है पेपर, पेपर आपको देखना है रांची का पेज नंबर वन में। यदि आपको विश्वास नहीं होता तो ही आप देखें, ठीक है। तो रांची का पेज नंबर वन में और धनबाद का पेज नंबर वन में, और फिर दूसरे जिला का यदि आप लोग देखोगे और फिर कमेंट करोगे कि ये फेक न्यूज़ है, बहुत सारे ऐसा लड़का है या फिर लड़कियां भी है कि ये आप फेक न्यूज़ बता दे रहे हो, मेरे यहाँ पर पेपर में नहीं दिया हुआ, ठीक है। तो ऐसा बात नहीं है दोस्तों, सभी जगह का पेपर में नहीं दिया हुआ रहता है। जो मेन जगह है जहां पर झारखंड एकेडमिक काउंसिल है जैक, ठीक है, तो वो रांची में है, इसलिए आप लोग डायरेक्ट रांची का पेपर देखिए या फिर बड़े बड़े जो जगह है जैसे कि धनबाद हो गया वहाँ का देखिए। फिर आप बोकारो को देखोगे तो वहाँ आपको नहीं मिलेगा। मैंने आपको सभी जगह का चेक करने के बाद मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ, ठीक है। तो आपको यदि आप यदि बोकारो को देखोगे तो बोकारो में नहीं मिलेगा। उसके बाद फिर यदि गिरिडीह, देवघर वगैरह ये सब जिला में यदि आप लोग देखोगे तो आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। आपको मैंने दो जिला का नाम बताया, यदि आप लोग में से इन, इन दोनों जिला में से यदि कोई है तो यदि आपके घर में पेपर आता है तो आप लोग देख सकते हो, आपको पता चल जाएगा। और यदि आप लोग नहीं है, यदि जहाँ तहाँ के हैं, कहीं के भी हैं, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ऑफिशियल न्यूज़ पेपर का आपको लिंक मिल जाएगा, आप लोग खुद से जाके देख लीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा ये फेक न्यूज़ है या फिर गलत न्यूज़ है, ठीक है दोस्तों। तो जैसे ही आप लोगों का मूल्यांकन स्टार्ट होगा तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल द्वारा सही जानकारी मिल जाएगा, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के चैनल से जुड़े रहिएगा, ताकि जैसे ही इस तरह छोटा न्यूज़ हो, ये आपका तो उतना बड़ा न्यूज़ नहीं है, लेकिन जो भी न्यूज़ है, मतलब छोटा न्यूज़ हो या फिर बड़ा न्यूज़ हो, तो आपको सबसे पहले हमारे चैनल द्वारा आपको जानकारी दे देती है, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का दबा के चैनल से जुड़े रहिए, और वीडियो को यदि अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, ठीक है। फिर मिलते हैं दोस्तों नए न्यूज़ के साथ, तब तक के लिए बाय।